Hello students, welcome back to Prabha classes. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आज का हमारा लेक्चर इंग्लिश का है। ENGLISH GRAMMER में हम ONE WORD SUBSTITUTION डिस्कस करेंगे और इजी वे में हम उनको डिस्कस करेंगे ताकि उसे हम आगे फ्यूचर में कभी ना भूलें। तो लेट्स स्टार्ट। देखिए क्रेसी, क्रेसी मीन्स होता है रूल यानी कि शासन। तो जहाँ भी जिस वर्ड में क्रेसी लास्ट में लगा हुआ हो तो उसमें समझिए शासन वर्ड यूज किया गया है, यानी कि शासन के बारे में बताया गया है कि वहाँ का किस तरह का शासन है। तो डेमो का मीन्स होता है पीपल और क्रेसी का मीन्स होता है रूल यानी कि शासन। So democracy means the rule of the people यानी कि लोगों का शासन। नेक्स्ट ऑटोक्रेसी, ऑटो का मीन्स होता है डिक्टेटरशिप और किंगशिप, यानी कि when one person rules whole government और system is called autocracy. Theocracy means, theo means religions, when the government of religious people like priest and bishops, यानी कि जब प्रीस्ट या जो बिशॉप्स होते हैं वो गवर्नमेंट चलाते हैं तो वहाँ की गवर्नमेंट कहलाती है कि वहाँ पे क्या है, थियोक्रेसी है। Next is mobocracy. Mob means crowd, so mobocracy means when crowd takes over government. Mob का मीन्स होता है क्राउड यानी कि भीड़, यानी कि जब भीड़ यानी कि जब लोग जो होते हैं अपने हाथ में गवर्नमेंट ले लेते हैं, वहाँ पे ऊपर कोई उनका सॉवरेन अथॉरिटी नहीं होती है, तो वो कहलाता है, वहाँ का शासन कहलाता है mobocracy. Next monarch. Monarch means होता है official like a king, so monarchy is rule of king, यानी कि जब जहाँ पर जो शासन चलाने वाला होता है वो किंग होता है, राजा होता है, तो वहाँ का जो शासन कहलाता है मोनार्की कहलाता है। नेक्स्ट आपका गिरोटोक्रेसी। गिरोन मीन्स होता है एजेड यानी कि एक्सपीरियंस्ड। सो गिरोटोक्रेसी मीन्स होता है when position are determined by the experienced और एजेड, जब जो गवर्नमेंट संभालती है यानी कि जो गवर्नमेंट संभालने वाला व्यक्ति जब, अ, बुजुर्ग होते हैं, काफ़ी एजेड और एक्सपीरियंस्ड लोग होते हैं, जब एजेड और एक्सपीरियंस्ड लोग जो है मिलकर गवर्नमेंट संभालते हैं और उन्हें ही गवर्नमेंट का पार्ट बनाया जाता है तो वो कहलाती है गिरोटोक्रेसी। नेक्स्ट आपकी क्लिप्टोक्रेसी। क्लिप्टो का मीन्स होता है थीफ यानी कि चोर। So kleptocracy means when the government is run by thieves, यानी कि जहाँ पे कहते हैं, आपने सुना होगा कई बार कि अब तो क्लिप्टोक्रेसी हो गई है, अब कोई डेमोक्रेसी नहीं रही है, अब तो मतलब चोरों का राज चल रहा है। इस तरह से बहुत सी गवर्नमेंट्स के लिए बहुत से लोग बोलते हैं, एक अगर मैं कहूँ एक तरह से प्रोवर्ब टाइप से यूज करते हैं। तो क्लिप्टोक्रेसी कहाँ कहते हैं कि जब चोर जो होते हैं खुद लूटने वाले क्या करने लगते हैं, शासन करने लगते हैं, तो वहाँ की जो वहाँ का जो शासन है वो क्लिप्टोक्रेसी के अंतर्गत आता है, उसे कहते हैं क्लिप्टोक्रेसी। नेक्स्ट आपका ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरो का मीन्स होता है टॉप ऑफिशियल। तो bureaucracy means when the government is run by the top officials. जब जो गवर्नमेंट होती है वो टॉप ऑफिशियल्स के थ्रू चलाई जाती है तो वो कहलाती है ब्यूरोक्रेसी। नेक्स्ट आपकी एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टो का मतलब होता है नॉबिलिटी यानी कि सज्जनता। So aristocracy means when government is run by noble family. जब जो गवर्नमेंट होती है उसे जो सज्जन लोग होते हैं वो चलाते हैं तो कहते हैं ये एरिस्टोक्रेसी के शासन कैसा है, एरिस्टोक्रेसी शासन है। नेक्स्ट प्लूटोक्रेसी। प्लूटो का मीन्स होता है वेल्थी यानी कि बहुत अमीर। So plutocracy means when government is controlled by wealthy people like industrialist, कि जब जो गवर्नमेंट है वो किसके हाथों में चली जाती है, इंडस्ट्रियलिस्ट के, यानी कि जो वेल्थी लोग होते हैं उनके हाथ में चली जाती है, और वो तब जब गवर्नमेंट चलाते हैं तो कहते हैं कि अब क्या चल रहा है, प्लूटोक्रेसी, यानी कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, वेल्थी लोग हैं, वो शासन चला रहे हैं। नेक्स्ट आपका है थीस्ट। थीस्ट का मीन्स होता है one who believe in God, ठीक है। तो यहाँ पे एथिस्ट आपने सुना ही होगा मोस्ट ऑफ कि one who don't believe in God, कि वह जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है। नेक्स्ट अगर हम कहें मोनोथिस्ट, मोनो मीन्स ओनली यानी कि one. So monotheist means one who believe in one God, यानी कि जो सिर्फ ये कहता है कि मैं सिर्फ एक ईश्वर को मानता हूँ, वो आपका कहलाता है मोनोथिस्ट, ठीक है। जब पर्टिकुलर किसी एक गॉड को वो मानता है और अदर गॉड को वो नहीं मानता है तो वो कहते हैं कि ये क्या है, मोनोथिस्ट है। एथिस्ट जो किसी गॉड को नहीं मानता, मोनोथिस्ट जो सिर्फ एक गॉड को मानता है। Mono means only one, theist मतलब बिलीव्स, मानने वाला, मोनोथिस्ट सिंगल गॉड को मानने वाला। पॉलीथिस्ट, पॉली का मीन्स होता है many, so polytheist means one who believe in many gods. तो पॉलीथिस्ट उस व्यक्ति को कहते हैं जो सिर्फ एक को नहीं कई भगवानों को मानता है, कई गॉड्स को मानता है, तो वो कहलाता है पॉलीथिस्ट। नहीं, pantheist, pan means all over, so pantheist is one who believe in all gods across all religion. आपका जो पैंथिस्ट होते हैं वो पर्टिकुलर किसी रिलीजन्स के अकॉर्डिंग गॉड को नहीं मानते हैं, वो हर रिलीजन के गॉड्स को मानते हैं, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे आपको आपके वो मतलब मुस्लिम्स हों या फिर हिंदू हों, ठीक है, सिख हों, सभी के गॉड्स को वो क्या मानते हैं, गॉड मानते हैं, उनका सभी में विश्वास होता है, तो वो कहलाते हैं पैंथिस्ट।
नेक्स्ट आपका है फोबिया। फोबिया मीन्स आपको पता है ये फियर होता है। तो जूफोबिया का मतलब होता है, जू में देखिए एनिमल्स होते हैं और जूफोबिया मीन्स होता है ऐसा पर्सन जिसको जानवर एनिमल से डर लगता हो, तो उसे कहते हैं, उसे क्या है, जूफोबिया है। एंड्रोफोबिया, एंड्रो मीन्स होता है बॉयज या फिर यानी कि male. So androphobia means the one who don't like boys, ऐसा व्यक्ति जिसको बॉयज पसंद नहीं होते, वो उसे क्या कहलाते हैं, एंड्रोफोबिया है। कि कोई भी अगर पर्सन है, अगर वो बॉयज से इधर उधर भागता है, दूर भागता है, उनके कांटेक्ट में नहीं आना चाहता, उनसे बात करना नहीं चाहता, मतलब उन्हें लाइक he नहीं करता, पसंद ही नहीं करता उन्हें, तो उसे कहते हैं ये क्या है, एंड्रोफोबिया है इसे, किससे, बॉयज और मेल से। नेक्स्ट गाइनोफोबिया। गाइनो यूज करते हैं गर्ल्स या वुमेन के लिए, बोलते हैं ना वैसे गायनोकोलॉजिस्ट, ठीक है, तो जो स्त्री रोग विशेषज्ञ इस तरह से होती हैं, तो गाइनो मीन्स होता है girls, so gynophobia means one who don't like girls, यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसे कि लड़कियाँ पसंद नहीं होती हैं, लड़कियों से दूर दूर भागते हैं, तो उसे कहते हैं, इसे क्या है, गाइनोफोबिया है। पैडोफोबिया, पैडो मीन्स होता है child, so pedophobia is one who don't like children. ऐसे भी बहुत से लोग आपने देखे होंगे जिन्हें कि बच्चों से मतलब इरिटेशन होती है, बच्चे पसंद नहीं होते, वो दूर दूर भागते हैं बच्चों से, चिढ़ाते हैं इस तरह से। तो पेडोफोबिया मीन्स ऐसे व्यक्ति जिन्हें बच्चों से डर लगता है, डर कह दो या फिर उन्हें बच्चे पसंद नहीं होते, ठीक है। आपने देखा होगा स्टार्टिंग में मूवी अगर देखी होगी तो रावड़ी राठौड़, उसमें जो अक्षय कुमार है उसमें स्टार्टिंग में बच्चों से क्या दिखाते हैं, वो बच्चे पसंद नहीं होते थे उसे बिल्कुल भी, वो तो उसे क्या कह सकते हैं, उसे पोडोफोबिया था बच्चों से। नेक्स्ट आपका डेमोफोबिया। डेमो मीन्स पीपल, जैसे कि मैंने आपको उसमें भी बताया था डेमोक्रेसी में डेमो का मीन्स पीपल होता है। So demophobia means one who fear from public speaking, यानी कि जो लोगों के सामने बोलने से हिचकिचाता है या डरता है, स्टेज पे जाने से डरता है, बहुत से लोगों को आपने देखा होता, तो उन्हें कहते हैं, उसे क्या है, डेमोफोबिया है। नेक्स्ट एंथ्रोफोबिया, इसमें क्या होता है, एंथ्रो मीन्स होता है human beings, so anthrophobia means fear from human beings और one who don't like the company of human beings, यानी कि ऐसा पर्सन जो लोगों के बीच बैठना उठना उसे पसंद नहीं होता है, उसे बहुत मतलब अकेला ही रहना उसे पसंद होता है, तो उसे क्या कहते हैं, इसे एंथ्रोपोफोबिया है। नेक्स्ट है आपके थियोफोबिया। थियो जैसे कि मैंने आपको बताया, थियो का मीन्स होता है रिलीजन, तो रिलीजन और फोबिया मीन्स फियर, तो मीन्स फियर ऑफ रिलीजन, कि पर्टिकुलर कोई अगर रिलीजन को पसंद नहीं करता या उसे बहुत ज़्यादा डरता है, उसे पसंद नहीं करता, तो उसे कहते हैं थियोफोबिया है। नेक्स्ट आपका है लॉजी। लॉजी का मीन्स होता है स्टडी ऑफ समथिंग, किसी चीज की भी स्टडी, लॉजी मीन्स स्टडी। तो थियोलॉजी, देखिए फिर थियो आ गया है, थियो का मीन्स क्या होता है, रिलीजन, तो थियोलॉजी, थियोलॉजी का मतलब क्या हुआ आपका, थियो मीन्स गॉड और religion, so theology means study of religion. Next anthropology, यहाँ पे एंथ्रो मीन्स है human beings, so anthropology means study of human beings, ठीक है, कि जो ह्यूमन बींग्स पे स्टडी करते हैं उन्हें कहते हैं, उस स्टडी को कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी। नेक्स्ट है हमारा मॉर्फोलॉजी। मॉर्फ मीन्स होता है स्ट्रक्चर यानी कि ढांचा। So morphology means study of structure, किसी ढांचे का अध्ययन करनी। नेक्स्ट साइड। साइड का मीन्स होता है किल या फिर मर्डर। तो जिसमें भी लास्ट में साइड आता है उसमें मतलब यही होता है कि किसी को मारने वाला। तो इनफेटिसाइड का मीन्स होता है आपका, इनफेट का मतलब होता है child, so kill the child यानी कि चाइल्ड को मारने वाले को क्या कहेंगे, इनफेटिसाइड। नेक्स्ट है आपका एक्सोरसाइड। एक्सोर मीन्स होता है wife, so uxoricide means a husband who murder his wife, यानी कि जो अपनी वाइफ का मर्डर करता है उसे कहते हैं uxoricide. Next matricide. Marriage means husband, so matricide means क्या हुआ आपका, murder of a husband by his wife, कि जब वाइफ हस्बैंड का मर्डर करती है तो उसे कहा जाता है कि क्या है, वो क्या है, मैट्रिसाइड की। नेक्स्ट है आपका पैट्रिसाइड। पैट्री मीन्स फादर होता है, so patricide means a person who murder their father, ऐसा व्यक्ति जो अपने पिता की हत्या करता है उसे कहते हैं patricide. Next matricide. Matri means होता है mother, so matricide means a person who murder their mother, एक ऐसा व्यक्ति जो अपनी माता का वध करता है या माता की हत्या करता है उसे कहते हैं matricide. Next fratricide. Frat means, frat means होता है brother, so fratricide means a person who murder their brother, एक व्यक्ति जो अपने भाई का मर्डर करता है उसे कहते हैं फ्रेट्रिसाइड। नेक्स्ट मी है आपका एंटी। एंटी का मतलब होता है अगेंस्ट, सो एंटीबॉडी यानी कि a substance that destroy micro organism, यानी कि अगेंस्ट है ऐसा सब्सटेंस जो डिस्ट्रॉय करता है, एंटी है, क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो उसे कहते हैं एंटीबॉडी। नेक्स्ट एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक यानी कि जो प्रिवेंट करता है इन्फेक्शन को, तो वो कहलाता है आपका antiseptic. Next anti social. Anti social opposing social norms, जो कि कभी भी सोसाइटी के नॉर्म्स को फॉलो नहीं करता और वो अपोजिट ही जाता है, तो उसे कहते हैं कि ये एंटी सोशल है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो ONE WORD SUBSTITUTION पे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो टेक केयर, बाय बाय।